हाय दोस्तों, मैं मंगला प्रसाद निषाद आपका हमारे YouTube channel M P N online study पर स्वागत है। तो साथियों, आज हम बात करेंगे कि आपके जो 29 जनवरी का एग्ज़ाम होगा वह होगा कि नहीं होगा, और इसके साथ ही साथ दोस्तों हम ढेर सारे बिंदु पर बात करेंगे जो कि सही है। आपके पेपर जो है आगे ऑनलाइन या ऑफलाइन कराए जाएंगे, इसके बारे में भी बात करेंगे। तो दोस्तों आप वीडियो पर लास्ट तक बने रहें, क्योंकि जिस प्रकार से ITI की इस बार परीक्षा चल रही है दोस्तों, अगर आप थोड़ी सी भी चूके तो आपकी परीक्षा निकल जाएगी और आप दोस्तों कुछ नहीं कर पाएंगे, फिर आपको एक साल के लिए बैक रहना पड़ेगा। तो दोस्तों इस बार क्या है कि आपने देख रहे हैं कि सरकार जो इतना जल्दी जल्दी आप देख रहे हैं नोटिस निकाल रही है, एक दिन का समय दे रहा है कि आप चालान भरिए परीक्षा की शुल्क दरिए और उसके बाद अगले दिन जाके परीक्षा दीजिए एडमिट कार्ड डाउनलोड करके। अगर किसी छात्र की मोबाइल जो है उस समय नहीं काम किया, स्विच ऑफ आया, तो क्या होगा, वो उसकी परीक्षा जो है छूट जाएगी। और दोस्तों साथ ही साथ हम आपको दो ऐसे नोटिस दिखाएंगे दोस्तों जो कि परीक्षा को कैंसिल करने के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। एक नोटिस है दोस्तों जो कि सुप्रीम कोर्ट से आया हुआ है कि परीक्षा जो है छः फरवरी तक अभी रोकी जाए, उसके बाद जो है चर्चा किया जाएगा कि परीक्षा किस प्रकार से कराई जाएगी। और दूसरा है दोस्तों एक राज्य से निकली है जो कि उसमें कहा गया है कि ईडी की जो है ईडी की परीक्षा दोस्तों और आपकी प्रैक्टिकल की परीक्षा को कैंसिल किया जाए। तो किस लिए कैंसिल किया जाएगा दोस्तों, इसके बारे में भी बात करेंगे। तो अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें दोस्तों। हमें पता है आप सभी छात्र जो है बहुत ही ज़्यादा परेशान है और नाराज़ है। और जैसे कि आप सभी को पता है कि आज की जो परीक्षा थी अट्ठाईस की अट्ठाईस जनवरी की जो परीक्षा थी दोस्तों, आप सभी को पता है कि हैक कर लिया गया था। तो अगर इस प्रकार से सिस्टम हैक कर लिया गया तो अगर आप एग्जाम भी दे देते हैं तो दोस्तों क्या होगा कि आप आपको पता लगा कि सिस्टम हैक करके एब्सेंट कर दिया गया, या आपको क्या होगा कि आपने एग्ज़ाम दिया और आपका चालीस नंबर अगर आना हो तो बीस नंबर कर दिया गया, या दोस्तों आप एग्ज़ाम दिए हैं तो आपको एब्सेंट कर दिया गया और जो एग्ज़ाम नहीं दिया है उसे प्रेजेंट करके दोस्तों उसको अच्छा नंबर दे दिया गया। अगर इस प्रकार से लापरवाही बरतती जा रही तो दोस्तों आप लापरवाही को ध्यान में रखते हुए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सभी प्रकार से दोस्तों आप कंटेक्ट में बने रहे ताकि आपको किसी भी प्रकार से नोटिफिकेशन कोई छूटने ना पाए। आप अपने कॉलेज से, हमसे और भी अदर माध्यम है जहां से आप संपर्क बनाकर जो है इस जानकारी को ग्रहण कर सकते हैं। तो चलिए हम आगे चलते हैं और नोटिस पे बात करते हैं कि कौन से राज्य में जो है प्रैक्टिकल की और इंजीनियरिंग ड्राइंग की परीक्षा अभी स्थगित कराए जाने की जो है मांग है और जारी भी कर दिया गया। दोस्तों इस प्रकार से हम आ गए हैं सूचना पे। आप देख रहे हैं कि यह लेटर जो है झारखंड सरकार के द्वारा लिखा गया है डीजीईटी को। उन्होंने क्या बोला है यह लेटर के बारे में पहले अगर हम बात कर ले, उन्होंने कहा श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग निदेशालय नियोजन एवं प्रशिक्षण झारखंड राज्य के लिए यह जो है लेटर लिखा गया। इसमें दोस्तों क्या कहा है, झारखंड सरकार ने कहा है कि उनकी जो दोस्तों परीक्षा है, यहाँ पर देख रहे हैं एनुअल सेमेस्टर और डुअल सेमेस्टर जो फरवरी में परीक्षा है दोस्तों, इसके संबंध में कहा है कि आप जो है परीक्षा करा रहे हैं हमारे यहाँ प्रैक्टिकल की और इंजीनियरिंग ड्राइविंग की। जैसा कि दोस्तों आपको पता है सभी राज्यों में हो गई थी परीक्षा इंजीनियरिंग ड्राइविंग की और प्रैक्टिकल की, और साथ में क्या हुआ था कि पांच ऐसे राज्य थे जहां पर छूट गए थे, आपके झारखंड हुए, गुजरात हुए, दिल्ली हुए। तो इस प्रकार से दोस्तों पांच ऐसे राज्य थे जहां पर प्रैक्टिकल जो है छूट गए थे। तो दोस्तों अभी झारखंड के सरकार ने कहा कि आप हमारे यहाँ जो है अभी क्या है लॉकडाउन की परिस्थिति चल रही है, अभी लॉकडाउन चलने के कारण जो है प्रशिक्षण संस्थान अभी नहीं खोला जा सका है। तो ऐसे परिस्थिति में आप जो है इस चरण में 5 फरवरी 2021 को परीक्षा न आयोजित करके अगले चरण में जो है लेने की कृपा करें। जैसे कि दोस्तों पता है कि लॉकडाउन के चलते जो है अभी झारखंड में लॉकडाउन लगा था, जिसके कारण संस्थान नहीं खुले, तो वहाँ के जो है नोटिस भेजी गई है कि अभी आप जो है लॉकडाउन के कारण अभी परीक्षा को आप स्थगित करके अगले चरण में आप प्रैक्टिकल और इंजीनियरिंग ड्राइविंग की परीक्षा कराएं। और उसके बाद दोस्तों अगली नोटिस पे हम बात करते हैं। अगले नोटिस पे जिसमें सुप्रीम कोर्ट से आया है कि अभी परीक्षा जो है छः तारीख तक रोक कर रखा जाए, तो चलिए उसके बारे में भी हम बात करते हैं। तो यह है वो लेटर दोस्तों, आप जैसे कि देख पा रहे हैं, यह लेटर आप देख रहे हैं यहाँ पर डेट सत्ताईस एक दो हज़ार इक्कीस का यह लेटर है। यह लेटर जो है किसको किसको भेजा गया है दोस्तों ये भी हम देख लें। टू मतलब किसको भेजा गया है, मोस्ट अर्जेंट जो है लेटर है, the Union of India by Ministry of Skill Development and Entrepreneurship Union of India New Delhi को भेजा गया है। उसके बाद the Director General of Training उनको भी भेजा गया और साथ ही साथ दोस्तों the Director of Training DGT उनको भी भेजा गया है। और कहा गया है कि दोस्तों जैसा कि पहले से जो है परीक्षा के सीबीटी परीक्षा के बारे में जो है कोर्ट में चल रहा था दोस्तों, और इस बार जो है कोर्ट यहाँ पर देख रहे हैं पंद्रह सौ इक्यानवे अदर क्वेश्चन के साथ जो है यह चल रहा था और सत्ताईस एक दो हज़ार इक्कीस में यह जो है ग्रांटिंग मतलब कर दिया गया कि आप जो है एग्ज़ाम को ओ एम आर सीट पर कराइए, ना कि सी बी टी एग्ज़ाम पर कराइए। तो अभी दोस्तों डी जी ई टी पर फैसला है कि डी जी ई टी क्या फैसला लेती है, कैसे एग्ज़ाम को कराती है, उसके लिए दोस्तों कोर्ट ने जो है छः तारीख छः दो दो हज़ार इक्कीस तक उन्होंने कहा है कि आप परीक्षा को रोक कर रखेंगे, उसके बाद परीक्षा कराएंगे। तो अभी डीजीटी अपने जो है कहाँ तक रुकती है, परीक्षा कराती है कि नहीं कराती है, उसके बारे में अभी आने वाला समय बताएगा कि जैसे कि टाइम टेबल और फेज के चरण भी दे दिए गए। तो दोस्तों आप सतर्क रहिए और किसी भी प्रकार की इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि पल पल की वीडियो की अपडेट आप तक पहुंचती रहे। तो फिर मिलेंगे साथियों हम अगले वीडियो में आपसे, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक.